पीरियड्स यानि की मासिक ध्रम एक नैचुरल प्रोसेस है और 11 से 50 साल की महिलाओं को इससे गुजरना ही होता है महिलाओं का सरीर ठीक से काम कर सके इसके लिए हर महने पीरियड्स का आना बेहद जरूरी है इस दोरान हैवी बलड फिलो के चलते उन्हें परेशानी और दर्द होता है खास कर पीट और पेट के निचले हिस्से में लेकिन कई बार किसी खास मोके धार्मिक अनुष्ठान या सादे बिहा में कुछ घंटो या कुछ दिनों के लिए पीरियड्स को टालना जरूरी हो जाता है हाला कि बाजार में इसके लिए के दवाईयां मोजूद हैं लेकिन नैचुरल तरीके से पीरियड्स को टालना किसी भी मायने में बहतर होता है दरासल आर्टिफीसियल तरीकों को अपनाने से साइड इफेक्ट और हॉर्मोन्स के असुंतुलित होने का खत्रा बना रहता है इन साइड इफेक्ट की वज़ा से अगले महिने देरी से पीरियड्स आते हैं और चेहरे पर और ठुड़ी पर बाल भी आने लगते हैं ऐसे में नैचुरल उपायों को अपनाने में ही समझदारी है इसलिए यहां पर हम आपको ऐसे ही घरेलू नुष्कों के बारे में बता रहे हैं जिन से आप पीरियड्स भी डाल सकती हैं और आपको किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट भी नहीं होगा तो आईए जानते ह उन घरेलू नुष्कों के बारे में तीन बार पीएं ऐसा करने से आप तीन से चार दिन तक पीरियड्स टाल सकती हैं लेकिन याद रखिए कि विनेगर वाला पानी स्वाद में अच्छा नहीं होता इसलिए पहले से त्यार रहिएगा मासिक ध्रम की समस्या को टालने के लिए एक कटोरी पाने में जिलेटीन का पेकट घोल कर उसे तुरंथ पी ले इससे आप तीन से चार घंटों के लिए पीरियड्स को टाल सकती हैं यहीं नहीं इसे बार बार पीने से आप जितनी मरजी उतने दिन तक पीरियड्स से दूर पीरियड्स टाल रही हों लेकिन लंबे समय तक ऐसा करने से इसके नुकसान भी हो सकते हैं इसी के साथ ही आपको बताते चलें कि पीरियड्स को टालने के लिए आप नीबू का भी इस्तमाल कर सकती हैं क्योंकि इसे खटे फल से भरपूर मात्रा में विटामिन सी पाया जात है यही नहीं नीबू पीरियर्स को टालने ज्यादा बलड़ फ्लो को कंट्रोल करने या रोकने के भी काम आता है इसके लिए नीबू को चबाएं या खाएं आप पानी में नीबू निचोड़कर भी पी सकती है एक क्योर एन हलड़ेस्क रिपॉर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोटर, पीजियो एजिटर, कैमरा मैं या स्कृप्राइटर तो हम इस संपस करें